Hello and welcome to 100percent Maths। आज हम इस video में करने जा रहे हैं class 10th के लिए term 2 preparation के लिए हम अपने case study based questions करने जा रहे हैं। लास्ट video मैंने 2 डेज़ पहले पब्लिश की थी, उसमें मैंने आपको case study based questions करवाए थे फ्रॉम डिफरेंट चैप्टर्स। आज की video में भी हम 4 case based study questions करेंगे, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये video और को-, बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स आपको इस video को देखने के बाद क्लियर हो जाएंगे। तो पूरा video अच्छे से ध्यान से ज़रूर देखिएगा। आइए video स्टार्ट करते हैं। तो starting with the first case studies of today's video, तो यहाँ पर देखो A B C D is a play ground, ठीक है। तो इनसाइड अ प्ले ग्राउंड ये एक सर्कुलर बना हुआ है, ठीक है, जो कि 4 पॉइंट्स पे टच कर रहा है, पी क्यू आर और एस पे, है ना। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन उसने पूछा है, अगर डी आर 5 मीटर है तो डी एस किसके इक्वल है। तो आप ध्यान से देखिए तो सर्कल के अराउंड 4 जो है वो इसके एक्सटर्नल पॉइंट्स हैं, है ना। तो एक्सटर्नल पॉइंट से टेंजेंट ड्रॉ होती है, हमें ये बात पता है। अब डी भी इसका एक्सटर्नल पॉइंट है, तो यहाँ पर डी एस और डी आर क्या है, टेंजेंट है। और डी आर की लेंथ हमें ऑलरेडी गिवन है 5, तो डी एस की लेंथ भी कितनी हो जाएगी, 5 मीटर हो जाएगी। तो यहाँ से हम लिखेंगे D R is equals to D S is equals to 5 metre, ठीक है। और रीज़न क्या लिखेंगे, length of tangent drawn from external point are equal, ठीक है। कभी भी एक्सटर्नल पॉइंट से जो भी टेंजेंट्स ड्रॉन होती हैं उनकी लेंथ जो होती है वो क्या होती है, इक्वल होती है, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन है the length of A S, ठीक है। तो अब यहाँ से आप देखो पूरा ए डी जो है वो 23 मीटर है, जो ए डी की लेंथ है वो 23 मीटर है और उसमें से जो डी एस है वो कितना है, 5 मीटर है। अभी हमने फर्स्ट क्वेश्चन में निकाला, तो हमारा जो ए एस आ जाएगा वो क्या आ जाएगा, 23 minus 5 that is equals to 18 metre, ठीक है। तो यानी कि ये वाली जो लेंथ है, ये वाली जो लेंथ है वो 23 पूरी मीटर है और ये जो ए एस है वो कितनी है, 18 मीटर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा लेंथ ऑफ पी बी, ठीक है। तो लेंथ ऑफ पी बी अब चलते हैं, तो पी बी की लेंथ, ये वाला पी बी हमें ढूंढना है, ठीक है, इसकी लेंथ हमें ढूंढनी है। टोटल कितनी है ये ए बी, 29 है। अगर अब ये 18 मीटर है ए एस, तो ये भी कितनी हो जाएगी, ए पी कितनी हो जाएगी, 18 मीटर हो जाएगी। अगर हम 29 में से अब 18 माइनस कर देंगे तो ये पी बी की लेंथ आ जाएगी। तो सबसे पहले लिखेंगे एक्सटर्नल पॉइंट ए से जो ए एस और ए पी टेंजेंट है, A S is equals to A P is equals to कितना है, 18 मीटर है। सेम रीजन के साथ length of tangents drawn from external point are equal, same reason यहाँ पर मेंशन करेंगे, ओके। और यहाँ से हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है B P. So B P will be equals to 29 minus 18 that is equals to 11 metre. ठीक है, तो यानी कि बी पी की लेंथ या पी बी की लेंथ कितनी आई, 11 मीटर। ठीक है, तो अब यहाँ पर हम मार्क कर लेते हैं, यहाँ से ये 11 मीटर हो गया। ठीक है, अब अगर ये 11 मीटर है तो ये बी क्यू भी 11 मीटर हो जाएगा, है ना, बी क्यू भी 11 मीटर हो जाएगा क्योंकि बी भी एक्सटर्नल पॉइंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, फोर्थ क्वेश्चन पे। What is the angle of O Q B? तो ओ क्यू बी एंगल देखते हैं कौन सा पूछा है हमें। ये ओ है हमारा, ये क्यू है हमारा और ये बी है, तो ये हमारा एंगल पूछा है, ये कौन सा एंगल है। तो हमें पता है कि ये जो है वो रेडियस है और ये क्या है हमारी बी क्यू जो है वो टेंजेंट है और ये परपेंडिकुलर होते हैं। ठीक है, तो हम यहाँ से लिखेंगे कि ओ क्यू जो है this is perpendicular to B Q, ठीक है, एज जो रेडियस है this is perpendicular to tangent. ठीक है, सो एंगल ओ क्यू बी जो है वो कितना एंगल होगा, 90 डिग्री एंगल होगा। ठीक है, तो यहाँ से हमने लिखा radius is perpendicular to the tangent, so this angle is 90 degree. Last इसका फिफ्थ क्वेश्चन है, what is the diameter of the given circle. अगर रेडियस पता होगा तो हम डायामीटर भी निकाल सकते हैं। तो अब देखिए अगर ये 11 मीटर है तो इसका रेडियस भी कितना हो जाएगा, 11 मीटर, क्योंकि ये स्क्वायर बन रहा है ना, तो स्क्वायर की सभी साइड्स क्या होती हैं, इक्वल होती हैं। तो अब रेडियस हमें मिल गया, कितना रेडियस मिला, 11 मीटर। ठीक है, so therefore diameter is equals to twice of radius, 2 into 11 that is equals to 22 metre. ठीक है, तो ये इस क्वेश्चन का रिक्वायर्ड आंसर है। मूव करते हैं सेकंड केस स्टडी पे। Your elder brother wants to buy a car and plans to take a loan from a bank for his car. तो उसने कार खरीदनी है और लोन लिया है और ही repays his total loan of rupees. तो टोटल लोन हमें पता है कितने रुपीज़ का है, 1,18,000, by paying every month starting with the first instalment of rupees thousand. तो पहली इंस्टॉलमेंट जो है वो थाउजेंड रुपीज़ है। If he increases the instalment by 100 every month, तो नेक्स्ट मंथ वो कितने पैसे देगा, 100 प्लस करते जाना है, 1100, फिर 1200, फिर 1300 एंड सो ऑन, और लास्ट है आपका 1,18,000। ठीक है, यही हमें गिवन है, तो ये बन गई हमारी AP. ठीक है, क्योंकि इसका कॉमन डिफरेंस क्या है, सब में सेम है। अब सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, the amount paid by him in the thirtieth instalment, यानी कि उसको क्या निकालना है, ए थर्टी निकालना है, यानी कि एन क्या गिवन है हमें यहाँ पर, 30 गिवन है। ठीक है, तो ए थर्टी आपको निकालना है, थर्टीएथ टर्म निकालनी है मतलब, तो ए थर्टी मतलब थर्टीएथ टर्म यानी कि ए प्लस ट्वेंटी नाइन डी। अब इस AP में से ए और डी निकल सकता है, ए कितना है 1000 और डी कितना है 1100 minus thousand that is equals to 100। ठीक है, तो यहाँ वैल्यूज पुट करते हैं। सो ए की वैल्यू है 1000 और डी की वैल्यू है 100। So this is equal to 1000 plus 2900, so is equals to 3900, यानी कि उसको थर्टीएथ इंस्टॉलमेंट में कितने पैसे पे करने हैं, 3900 रुपीज़। ठीक है, तो ये इसका आंसर है फर्स्ट क्वेश्चन का।
सेकेंड क्वेश्चन है the amount paid by him in the thirty installments. ठीक है, यहाँ पर क्वेश्चन थोड़ा सा देखो दोनों में डिफरेंट है। अब यहाँ पर था थर्टीएथ इंस्टॉलमेंट में कितना अमाउंट पे करना है, यहाँ पर है amount paid by him in the thirty instalment, यानी कि एस थर्टी निकालना है आपको। ठीक है, तो ये चीज़ों का बड़ा ध्यान रखना है। वो थर्टीएथ इंस्टॉलमेंट में कितना अमाउंट पे करना है, सिर्फ थर्टीएथ का पूछा था, थर्टीएथ टर्म पूछी थी। यहाँ पर पूछा है तीस इंस्टॉलमेंट में कितना अमाउंट पे करना है, तो एस थर्टी यानी कि सम ऑफ थर्टी टर्म्स निकालना है। ठीक है, तो एस थर्टी यानी कि, अ, फॉर्मूला पुट करेंगे। सो फॉर्मूला होता है हमारे पास N by two, two A plus N minus one into D. N की वैल्यू कितनी है, थर्टी है, ठीक है, और ए की वैल्यू हमें पता है थाउजेंड है, एन की वैल्यू फिर से थर्टी है और डी की वैल्यू हंड्रेड है। ठीक है, तो ये ध्यान रखना है आपको, एन टर्म निकालनी है या फिर सम निकालना है, इस चीज़ों का बस ध्यान रखना है। ट्वेंटी नाइन हंड्रेड हो गया ये, ठीक है, so this is fifteen into forty nine hundred, so multiply करके answer is seventy three thousand five hundred. So कितना अमाउंट वो थर्टी इंस्टॉलमेंट्स में पे कर देगा, सेवेंटी थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड। ठीक है, ओके, चलिए, what amount does he still have to pay after thirtieth installment. तीस इंस्टॉलमेंट्स करने के बाद भी उसको कितना अमाउंट और पे करना है। अब टोटल अमाउंट जो उसको पे करना है वो कितना अमाउंट है, वन लाख एटीन थाउजेंड। ठीक है, वन लाख एटीन थाउजेंड इतना अमाउंट उसको पे करना है। थर्टी इंस्टॉलमेंट्स में वो कितना अमाउंट पे कर रहा है, सेवेंटी थ्री थाउजेंड, ठीक है, फाइव हंड्रेड। तो कितना अमाउंट और पे करना है उसको माइनस कर दो, ठीक है, एट में से, अ, सेवन में से थ्री के फोर, इलेवन में से सेवन के four, so forty four thousand five hundred amount जो है वो अभी भी उसको पे और करना है तीस इंस्टॉलमेंट्स के बाद भी, क्योंकि टोटल अमाउंट पे करना है ना उसको एक लाख अठारह हज़ार, उसमें से सेवेंटी थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड जो है, ठीक है, वो ऑलरेडी वो थर्टी इंस्टॉलमेंट्स में कर देगा, और कितना पे करना है, फोर्टी फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड। ठीक है, question number four, if total instalments are forty, ठीक है, मान लेते हैं कि टोटल इंस्टॉलमेंट्स फोर्टी हैं, सो एन फोर्टी है, तो amount paid in the last instalment, तो यहाँ पर ए फोर्टी निकालना है हमें, ठीक है, सो ए फोर्टी मतलब A plus thirty nine D, so A is thousand और thirty nine into hundred, so one thousand plus thirty nine hundred, ठीक है, इज इक्वल्स टू फोर्टी नाइन हंड्रेड। अगर टोटल इंस्टॉलमेंट्स फोर्टी हैं तो कितना अमाउंट लास्ट इंस्टॉलमेंट में पे करना है, फोर्टी नाइन हंड्रेड रुपीज़। ठीक है, and last question is ratio of the first instalment, तो फर्स्ट इंस्टॉलमेंट में कितना पे करा था उसने, थाउजेंड रुपीज़, लास्ट इंस्टॉलमेंट में कितना कर रहा है, फोर्टी नाइन हंड्रेड। इन दोनों का रेशियो निकालना है, जीरो से zero cancel, so ten upon forty nine, so ten ratio forty nine is the answer. ठीक है, तो ऐसे आपको इस पूरे क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है।
सो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। This is based on heights and distances, very important question from exam point of view. Application of trigonometry, height of tree और tower. Mister Suresh is an electrician. He receives a call regarding a fault on a pole from three different colonies A, B, C. तो ये थ्री डिफरेंट कॉलोनीज हैं, A, B और C. He reaches one by one to each colony to repair that fault. ठीक है, He needs to reach a point 1.3 meter below the top of each pole. ठीक है, यहाँ पर पहुँच के 1.3 मीटर यहाँ पर आना पड़ता है उसको। ठीक है, to undertake the repair work. Observe the following diagrams. तो आपको ए बी सी तीनों अलग अलग डायग्राम्स दे रखी हैं, इसके बेसिस पे आपको क्वेश्चन को आंसर करना है और एंगल भी गिवन है, ये लैडर जो उसने यहाँ पर लगा रखी है। ठीक है, चलिए फर्स्ट क्वेश्चन पे देखते हैं। Refer to diagram number A. ठीक है, डायग्राम मैंने साइड पर देखो बना रखी है। यहाँ पर ये जो पी क्यू है वो 1.3 है और ये एंगल गिवन है 60 डिग्री। ठीक है, what should be the length of ladder D Q. तो ये जो लैडर है डी क्यू, इसकी लेंथ हमें फाइंड करनी है। सो मान लेते हैं हम यहाँ पर let the length of the ladder, length of the ladder be x. ठीक है, तो हम ये मान लिया कि ये हमारा एक्स मीटर है। Okay, if, uh, to enable him, uh, that enable him to reach the required position if the height of the pole is 4 meter. तो ये पूरी जो हाइट है पोल की वो 4 मीटर है। ठीक है, और ये कितना गिवन है हमें 1.3 गिवन है, तो क्यू आर निकल सकती है, बिल्कुल निकल सकती है। क्यू आर कैसे निकलेगी, 4 में से 1.3 माइनस किए, that will be equals to 2.7 metre. ठीक है, तो ये 2.7 मीटर मेरे पास आ गया। ठीक है, अब मेरे पास हाइपोटेनस है, हाइपोटेनस मुझे निकालना है और परपेंडिकुलर है और एक एंगल है 60 डिग्री। सो परपेंडिकुलर और हाइपोटेनस के बीच में कौन सा, अ, हम ट्रिग्नोमेट्री टी रेशियो यूज़ करते हैं, हम साइन यूज़ करते हैं, साइन 60 डिग्री यूज़ करेंगे। सो डी क्यू आर ट्रायंगल में sine 60 degree is equals to perpendicular यानी कि 2.7 अपॉन हाइपोटेनस। तो साइन 60 की वैल्यू हमें अच्छे से पता है root three by two, trigonometry table में से देखना है। ठीक है, cross multiply x multiply by root three, two point seven multiply by two. ठीक है, x is equals to two point seven multiply by two divided by root three. अब रूट थ्री हमारा डिनोमिनेटर में नहीं होना चाहिए, सो रैशनलाइज करो इसको हटाने के लिए। सो 2.7 into two into root three divided by three. So three से ये कैंसिल हो गया, 0.9 आ गया। इसका मैंने पॉइंट हटा के नीचे 10 लगा दिया। सो टू वन ज़ा टू फाइव ज़ा, सो nine under root three by five metres. एक और काम आप कर सकते हैं, यहाँ पर रूट थ्री की वैल्यू पुट करिए और आप पूरे प्रॉपर आंसर निकाल सकते हैं। ठीक है, अदरवाइज आप यहाँ पर भी लीव कर सकते हैं। So nine under root three by five metre is the answer of this question.
Then question 2, what is the distance of the point where the ladder is placed on the ground अगर height of the pole 4 meter है। फिर से height of the pole जो है वो 4 मीटर है, तो ये कितना रहेगा 2.7 मीटर। ये हमने ऑलरेडी फर्स्ट क्वेश्चन में निकाला है क्योंकि हाइट ऑफ द पोल यहाँ पर सेम दे रखी है। यहाँ पर एंगल भी 60 डिग्री है, पर क्वेश्चन डिफरेंट है। हमें अब यहाँ पर ये वाला x निकालना है क्योंकि डिस्टेंस पूछा है जहाँ पर लेडर प्लेस्ड है, ठीक है। तो ये हमें डी आर निकालना है इस क्वेश्चन के लिए। अब टी रेशियो थोड़ी डिफरेंट लेनी पड़ेगी, क्यों? क्योंकि हमें परपेंडिकुलर और बेस के बीच में डील करना है, तो इसके लिए हम लेंगे tan perpendicular upon base. So tan 60 degree is equals to perpendicular upon base, ठीक है। सो यहाँ पर मैंने जो डिस्टेंस है ना, लेट डिस्टेंस जो है वो हमने x माना है, ठीक है। So tan 60 is root three equals to two point seven by x, इसको इंटरचेंज कर दो तो x will be equals to 2.7 divided by root 3. So root 3 upon root 3, 2.7 root 3 upon 3, ठीक है। सो ये हो जाएगा 0.9, ठीक है। सो ये आ जाएगा 0.9। अब मैं यहाँ पर आपको वैल्यू पुट करके दिखा देती हूँ, तो मल्टीप्लाई करेंगे 1.732 से, तो answer will be approximately 1.56 metre, ठीक है। ये डिस्टेंस है point where the ladder is placed on the ground, ठीक है। Next refer to diagram B, given that the length of the ladder is 4 under root two metre. तो यहाँ पर आपको गिवन है कि ये जो लेंथ ऑफ लेडर है वो 4 अंडर रूट टू मीटर है, ठीक है। Length of what is the height of the pole, आपको हाइट ऑफ द पोल निकालनी है। तो अब, अब यहाँ पर इसको मान लेते हैं x, ठीक है, और ये टोटल इसकी हाइट है, ठीक है, हाइट ऑफ द पोल है, मतलब x प्लस 1.3 जो है वो h के बराबर है, ठीक है, x प्लस 1.3 मीटर ये करना है हमें, बेसिकली x की वैल्यू हमें निकालनी है। तो यहाँ पर अब एंगल हम यूज़ करेंगे 45 डिग्री और परपेंडिकुलर और हाइपोटेनस के बीच में डील करना है, तो साइन 45 डिग्री इज इक्वल टू ये हो जाएगा परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर क्या है आपका x upon 4 under root two, sine 45 की वैल्यू 1 अपॉन अंडर रूट टू होती है, x upon 4 under root two, four under root under root two under root two cancel हो गया, so 1 is equals to x upon 4, so x आ गया आपका 4। सो हाइट क्या रहेगी आपकी 4 plus 1.3 that is equals to 5.3 metre, ठीक है। So height of the pole is 5.3 metre. यहाँ पर बच्चे गलती क्या करके आएंगे, ज़्यादातर वो 4 मीटर ही आंसर लिख देंगे, बट उसमें 1.3 आपको ऐड भी करना है क्योंकि उसने पोल की हाइट पूछी है, तो ये एस यू पोल है आपका, ठीक है।
Next question number 4, distance of the point where the ladder lies on the ground. ठीक है, अब यहाँ पर आपकी डायग्राम में थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। आपका ये जो, अ, ये है 4 मीटर, ये हमने फर्स्ट क्वेश्चन में अभी निकाला है, है ना, ये आपका फर्स्ट क्वे-, मतलब थर्ड क्वेश्चन में हमने निकाला है। हमें अब ये वाला डिस्टेंस फाइंड करना है, तो ये हम मान लेते हैं कि ये जो डिस्टेंस है वो इसको एक्स मीटर है। ठीक है, अब परपेंडिकुलर और हाइपोटेन्यूज, अ, परपेंडिकुलर और बेस के बीच में रिलेशन वाला ले लेंगे। So tan 45 is equals to perpendicular upon base. So 1 is equals to 4 upon x, तो x आ गया आपका 4 मीटर। तो x आ गया 4 मीटर, यानी कि कितना डिस्टेंस है point where the ladder lies on the ground, that is equal to 4 metre. ठीक है, next last question, refer to diagram number C here. यहाँ पर देखो एंगल गिवन नहीं है। ठीक है, एक चीज़ और गिवन है यहाँ पर, एंगल ऑफ एलिवेशन हमें निकालना है, that is H. If the height of the pole is 8.3 metre, तो 8.3 मीटर इसकी हाइट है। ठीक है, 8.3 मीटर, यहाँ से आप एच एफ निकाल सकते हो, बिल्कुल निकाल सकते हो। एच एफ क्या आएगा, 8.3 metre minus 1.3 metre, that is equal to 7.0 metre, यानी कि 7 मीटर। तो ये जो एच और एफ आया है वो 7 मीटर आया है, और डिस्टेंस जी एफ जो है वो आपको 7 अंडर रूट थ्री मीटर आपको गिवन है। लेट मान लेते हैं ये जो एंगल ऑफ एलिवेशन है वो हमारा थीटा है। ठीक है, सो यहाँ पर परपेंडिकुलर और बेस के बीच में पता है रिलेशन हमें, so tan, tan theta is equal to perpendicular upon base, यानी कि 7 upon 7 under root three. So ये कैंसिल हो गया, ये आ गया 1 बाई रूट थ्री। अब अपने ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल में से आप चेक करिए किसकी वैल्यू जो है वो 1 बाई रूट थ्री होती है। सो tan 30 की value root three, one by root three होती है। सो tan 30 डिग्री हम यहाँ पे लिख सकते हैं। सो थीटा आ गया यहाँ से 30 डिग्री, यानी कि angle of elevation of reaching the point of the ladder at pole is 30 degree. So this is the way you have to attempt the questions. So moving to last case study for today's video, Transport Department of a city wants to some electric buses for the city, for which they wants to analyze the distance traveled by existing public transport buses in a day. ठीक है, तो यहाँ पर 60 एग्जिस्टिंग पब्लिक ट्रांसपोर्ट बसेस का ये जो डेटा है वो गिवन है, यानी कि नंबर ऑफ बसेस का जो टोटल है वो 60 है। ठीक है, और डेली डिस्टेंस ट्रैवल्ड हमें गिवन है 200 से 209, 210 से 219 ऐसे गिवन है। ठीक है, तो सबसे पहले तो यहाँ पर ना हम ये एक टेबल क्रिएट करेंगे जो इसको बिल्कुल सही करके लिखेंगे, क्योंकि यहाँ पर देखो आपका जो ये, अ, अपर क्लास इंटरवल है और ये जो लोअर क्लास इंटरवल है वो सेम नहीं है। तो पहले हमें यहाँ पर इसको क्लास इंटरवल्स को सही करके लिखना होगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पर क्लास इंटरवल्स लिखेंगे। हमें क्या गिवन है यहाँ से 200 से 209, 209, अ, सॉरी, 210 से लेके 219 तक, फिर 220 से लेके 229 तक, 230 से लेके 239 तक, फिर 240 से लेके 249 तक।
क्लास इंटरवल सही कर लेते हैं। माइनस करेंगे 0.5 यानी कि 199.5 और 209.5 इसमें प्लस करेंगे तो 209.5, सिमिलरली 219.5, 219.5, 229.5, 229.5, 239.5. So 240, uh, sorry, 239.5 and 249.5. ठीक है, ये हमारे क्लास इंटरवल्स ठीक हो गए। उसके बाद हमारा जो ये फ्रीक्वेंसी हमें गिवन है वो लिख लेते हैं, 4, 14, 26, 10 एंड लास्ट इज 6 और टोटल है इसका 60। ठीक है, ये हमने पहले क्लास इंटरवल्स ठीक करके लिख लिए ताकि हमें क्वेश्चंस आंसर करने में प्रॉब्लम ना हो। So now based on above information answer the following questions. तो पहला क्वेश्चन है, इसको ध्यान से पढ़िएगा और ध्यान से आंसर करिएगा। The upper limit of a class, कोई भी क्लास की अपर लिमिट ले लो, मैंने यहाँ पर ये वाली क्लास ले ली और इसकी अपर लिमिट की बात कर रहे हैं, तो upper limit of a class मतलब 209। ठीक है, अब उसने बोला lower limit of its succeeding class. Succeeding class कौन है, इसकी आगे वाली क्लास कौन है, 210 से लेके 219 तक, यही इसकी सक्सीडिंग क्लास है। इसकी लोअर लिमिट, लोअर लिमिट मतलब 210, ठीक है, कितने से डिफर करती है, कितने से डिफर कर रही है ये, ओनली 1 से, यानी कि आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, 1 है। आपको यहाँ पर साइज ऑफ क्लास इंटरवल नहीं पूछा है, मैक्सिमम बच्चे यहाँ पर यही मिस्टेक करके आएंगे। ठीक है, तो ध्यान रखना है क्या पूछा है आपको। Clear. Second question, the median class is. अब मीडियन क्लास करने के लिए हमें क्यूमुलेटिव पता होना ज़रूरी होता है। ठीक है, सो क्यूमुलेटिव फाइंड करते हैं। सो क्यूमुलेटिव क्या है, यहाँ पर पहली फ्रीक्वेंसी सेम 4 प्लस 14 18 हो गया, 18 प्लस 26 हमारे पास हो गया यहाँ पर 44। तो ये आ गई हमारी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी। अब मीडियन क्लास फाइंड करने के लिए एन बाई टू करना होता है। एन कितना है हमारा 60, क्योंकि ये टोटल देखो 60 है, 60 डिवाइडेड बाई 2 इज 30, सो 30 से जस्ट अबव वैल्यू 44 है, तो मतलब ये वाली जो क्लास है वो हमारी क्या है, मीडियन क्लास है। तो आंसर क्या है, 219.5 टू 229.5, ये हमारी मीडियन क्लास है। पूरा वैसे आंसर करना है आपको। So this is n by two, sixty by two is equals to thirty, thirty से जस्ट अबव वैल्यू 44 है, तो इसके करस्पॉन्डिंग जो क्लास है वो ये वाली है। So this is called as median class. Clear. Next third part, the cumulative frequency of the class preceding the median class. तो अब मीडियन क्लास देखो, ये मीडियन क्लास है, इसकी क्यूमुलेटिव प्रीसीडिंग क्लास की, प्रीसीडिंग मतलब पहले वाली क्लास, उसकी क्यूमुलेटिव कितनी है, 18 है। सो आंसर इज 18। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा fourth part, the median of the distance travelled is, ठीक है। तो मीडियन हम निकालेंगे, तो मीडियन का फॉर्मूला होता है L plus N by two minus C F by F into H, ठीक है। तो मेरी मीडियन क्लास कौन सी थी, 219.5, 229.5, है ना, पिछले क्वेश्चन में हमने निकाला था। So L is lower class limit of the median class, यानी कि 219.5, एन बाई टू है 30। क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी लेनी होती है प्रीसीडिंग क्लास की, तो प्रीसीडिंग क्लास ये वाली है, तो ये हमारी क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी है, और उसी क्लास की फ्रिक्वेंसी लेनी होती है यानी कि 26। तो क्यूमुलेटिव के अंदर हम वैल्यू पुट करेंगे 18 और फ्रिक्वेंसी के अंदर वैल्यू पुट करेंगे 26। एच है साइज ऑफ क्लास इंटरवल, तो देखने से यहाँ पर लग रहा होगा 9 का डिफरेंस है, बट अगर हम माइनस करके देखेंगे तो यहाँ पर कितने का डिफरेंस आएगा, 10 का। So H is 10 here, size of class interval is 10 here. So two hundred nine, uh, nineteen point five, ये हो गया 12, ये हो गया 26 और 10। सो फाइव वन ज़ा फाइव, uh, सॉरी, टू फाइव ज़ा टेन और टू थर्टीन ज़ा twenty six. So this is equal to 219.5, this is sixty by thirteen, ठीक है। सो इसको हम डिवाइड करेंगे और प्लस करेंगे तो it will be approximately equal to 224.12, ठीक है। तो ये इस क्वेश्चन का रिक्वायर्ड आंसर है। Next, last question of this video and this case study. If the mode of the distance traveled is 223.78 kilometer, then mean निकालना है हमें, ठीक है। दो तरीके से निकल सकता है। मीन आप डायरेक्ट मेथड से निकाल सकते हो क्योंकि हमें सारा कुछ गिवन है, क्लास इंटरवल्स, फ्रीक्वेंसी गिवन है। और दूसरा आप एम्पेरिकल रिलेशनशिप भी यूज़ कर सकते हो क्योंकि हमने पिछले वाले में हमने मीडियन निकाला है 224.12, ठीक है। ये निकालना है मीडियन और मोड हमें इतना गिवन है तो मीन हम निकाल सकते हैं। सो, हमारा फॉर्मूला क्या होता है, mode is equals to 3 median minus 2 mean, ठीक है। ये हमें फॉर्मूला होता है हमारा empirical relationship between mean, median and mode. अगर दो चीज़ें गिवन हो तो तीसरी चीज़ आराम से यहाँ से निकाल सकते हैं। सो मोड कितना है, 223.78, 3 इंटू मीडियन यानी कि 224.12 माइनस 2 मीन, ठीक है। 2 मीन को मैं राइट साइड पे, अ, लेफ्ट साइड पे लेके आ रही हूँ और इसको मैं मल्टीप्लाई कर रही हूँ। इसको मल्टीप्लाई करने पे आएगा 672.36 और ये वाला मैं इधर लेके आ रही हूँ 223.78, ठीक है। माइनस करेंगे 448.58 इज इक्वल्स टू 2 मीन, ठीक है। अब 2 से इसको डिवाइड कर देते हैं। So mean is equals to 448.58 divide by 2, that is equals to 224.29 kilometre, ठीक है। तो ये इस क्वेश्चन का रिक्वायर्ड आंसर है। आप चाहे तो सिंपल फॉर्मूले से, डायरेक्ट मेथड से भी निकाल सकते हो, अदरवाइज आप ये एम्पेरिकल रिलेशनशिप भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है।
सो आई होप आज की वीडियो के क्वेश्चंस आप लोगों को अच्छे से क्लियर हो गए हैं। नेक्स्ट वीडियो मिलूंगी नेक्स्ट टाइप ऑफ क्वेश्चंस के साथ। तब तक आप इसको प्रैक्टिस करिए, रिवाइज करिए। Have a nice day to all of you.